प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब परिवार MRS Study में। तो डियर, यहाँ पे आपका BSFC यानी Bihar state food corporation civil जो सप्लाईज़ का जो वैकेंसीज निकाली गई थी, तो उसका जो है रिज़ल्ट फाइनली जो है जारी कर दिया गया है। मैंने आपको वीडियोस में बताया भी था एक अनदर वीडियोस में कि कैसे आपको जो है रिज़ल्ट चेक करने हैं, लेकिन फिर भी कई सारे लोगों का जो है comment आ रहा है। जैसे यहाँ पे एक रुपेश जी का comment आ रहा है कि सर मेरा लोअर डिवीज़न क्लर्क में टोटल मार्क जो है चौरासी पॉइंट टू सेवन, इंग्लिश में टाइपिंग में seven point, seven point six marks है, हिंदी में जो है सेवन पॉइंट थ्री मार्क्स है और मुझे डिसक्वालीफाई किया गया है। कितना कट ऑफ गया है आपको पता है तो प्लीज़ बताएं। ठीक, फिर यहाँ पे आप जो है अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल के अपना रैंक जो है चेक कर सकते हैं, अपना स्कोर कार्ड, अपना रिजल्ट जो है चेक कर सकते हैं। यहाँ पे कैसे चेक करना है रिजल्ट वो हम आपको बाद में बताएंगे, अभी पहले बात कर लेते हैं कट ऑफ का। तो देखो यूआर का, जनरल का जो कट ऑफ है पचासी प्लस, मतलब पचासी नंबर से जिनका ज़्यादा है उनका जो है सिलेक्शन हुआ है। जितने लोगों में से मैंने बात किया है उसके अनुसार मैं आपको बता रहा हूँ, बाकी आप में से और किसी का कोई अगर डाउट्स आता है तो आप हमें ज़रूर बताएं। एससी का जो है सतहत्तर गया है। वही अगर ईडब्ल्यूएस का बात किया जाए, ईडब्ल्यूएस का अगर बात किया जाए तो सेवेंटी एट प्लस गया है। ओके, बी सी या ओ बी सी जिसको कहते हैं, इसका जो है एटी टू है ना, इसका एटी टू प्लस है। और E B C, E B C यानी बी सी वन जो है उसका सेवेंटी नाइन प्लस है। उसके बाद एस सी हो गया, एस टी का जो है आपका सेवेंटी सेवन प्लस आपका है। तो ये आपका कट ऑफ है। चलिए अब देखते हैं कि कैसे जो है आपको अपना रिजल्ट जो है चेक करना है। डियर, लेकिन ध्यान रखिएगा वीडियोस आपके लिए फ्री होती हैं, लेकिन हमें बहुत हेल्प मिलता है जब आप वीडियोस को शेयर करते हैं, लाइक करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। तो, तो इसी तरीके का बीसीसी बोर्ड से हर अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।
तो यहाँ पे आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो नीचे जब स्क्रॉल करके आएंगे तो आपको जो है आ, मिलेगा ऑप्शंस, कितने नंबर पे है ये, क्या नहीं दिया है, एक मिनट जस्ट वेट, मैं इसे देख लेता हूँ। हाँ, सेकेंड नंबर पे यहाँ पे जो है आपका दिया गया है online put of food and civil supplies corporation limited 2022, ठीक है। तो इस पे जो है आपको क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे ही इस पे क्लिक करेंगे आपको जो है यहाँ पे देखने को मिलेगा एक नोटिस, आपको जो है देखने को मिलेगा important notice for a score card of post assistant manager, assistant account officers, accountant, quality controller and lower division clerk. जैसा कि मैंने आपको बोला था कि चार अगस्त तक जो है आपका रिजल्ट आएगा, लेकिन कोई बात नहीं, थोड़ा और लेट ही सही, चौदह अगस्त को तो आ गया, बस एक आगे लगा दिए, चौदह अगस्त को रिजल्ट जो है आपका आ गया, स्कोर कार्ड आ गया। मैं कभी भी झूठ नहीं बोलता हूँ। उस वीडियोज़ में कई सारे लोग बोल रहे थे कि आप झूठ बोल रहे हो, एग्ज़ाम कैंसिल होगा वगैरह वगैरह। मैं बीच में आपको ये भी अपडेट दिया था कि न्यूज़पेपर में जो अपडेट आया था कि धांधली को लेकर जांच चलेगी, चल रही है, तो वो सभी अपडेट हो रहे हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पे स्कोर कार्ड जो है आपका जारी कर दिया गया है। यहाँ पे आप स्कोर कार्ड वाला पे क्लिक करेंगे, जैसे ही स्कोर कार्ड वाला पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे जो है आपको अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग स्कोर कार्ड आपको जो है दिए गए हैं। अगर आप क्लर्क के लिए भरे हैं तो क्लर्क वाला पे क्लिक करना है और अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और रोल नंबर डालना है, फिर डेट ऑफ बर्थ डालना है और शो रैंक पे क्लिक कर देना है। तो आपका जो है स्कोर कार्ड दिखा देगा कि आपका नाम क्या है, पिता का नाम क्या है, कितना कब डेट ऑफ बर्थ है, कितना स्कोर आपका है, सारी चीज़ें आपको जो है यहाँ पे दिखाएगी। अब चलिए इसके बारे में जो नोटिस दिया गया है उस नोटिस को भी हम लोग जो है थोड़ा डिटेल में समझ लेते हैं, क्योंकि उस नोटिस में क्या कहा गया है वो भी ज़रूरी है। तो यहाँ पे बताया जा रहा है खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग बिहार सरकार 14 अगस्त को ये नोटिस यानी कल देर रात को जो है ये नोटिस जो है आपका दिया गया है, जिसमें बताया गया है कि जो आपका 23 मार्च 2023 से 27 मार्च 2023 के बीच में जो assistant manager, assistant account officers, quality controller, accountant and lower division clerk का जो एग्ज़ाम्स कंडक्ट करवाया गया था ऑनलाइन, उसके बिहाफ पे जो है ये नोटिस जो है दिया जा रहा है, जिसका online food and civil supplies corporation limited 2022 के लिंक पर क्लिक करके बीसीसी बोर्ड पर स्कोर कार्ड अपना जो है डाउनलोड कर सकते हैं। तो अपना उस डाउनलोड करने के लिए आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ आपको जो है डालना होगा। यहाँ पे बताया जा रहा है कि इंटरव्यू और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से संबंधित आवश्यक सूचनाएं बिहार स्टेट फूड एवं कॉरपोरेशन सिविल सप्लाईज द्वारा जो है आगे की नोटिस जो है दी जाएगी। तो जो भी आगे के नोटिस होगा वो सभी चीज़ें आप लोगों के साथ जो है शेयर किए जाएंगे। फिलहाल के लिए ये नोटिस आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो डियर वीडियोस तो आपके लिए फ्री होती है, बट जब आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो उससे हमें बहुत ज़्यादा हेल्प होती है। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि और भी लोगों को इसके बारे में अपडेट पता चल सके और अपने सभी साथियों के साथ, सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। Thank you.